हैं वर्गीकरण। तो यहाँ तक कि हमारे जो निदेशक तत्व हैं वो आपको पता है कि 36 से लेकर इक्यावन के बीच में दे रखे हैं, अनुच्छेद 36 से लेकर 51। और संविधान में स्पेशल प्रकार से इनका कोई वर्गीकरण नहीं किया गया है, पर समझने की दृष्टि से हम इनका वर्गीकरण कर सकते हैं। इनका वर्गीकरण हम उन अनुच्छेदों को लेते हुए करेंगे जो समानता को लिए हुए हैं, जिसमें किसी स्पेशल प्रकार की बात की गई है। जैसे मैंने इनका वर्गीकरण पांच प्रकार से किया है। पहला वह वर्ग रखा है जिसमें आर्थिक अधिकारों के बारे में बात की गई है, तो आर्थिक न्याय को सुनिश्चित करने वाले सिद्धांतों के बारे में हम बात करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं सामाजिक न्याय। सामाजिक न्याय को सुनिश्चित करने के लिए हमने बहुत सारे सिद्धांतों को इसमें रखा है और इसके अंदर हम आर्टिकल 46 को पढ़ेंगे। इस प्रकार से मूल अधिकारों के अंतर्गत सामाजिक न्याय संबंधी निदेशक तत्व जो विविध प्रकार के अनुच्छेदों में वर्णित हैं और ख़ास तौर पर अनुच्छेद 46 और 47 के संबंध में सामाजिक न्याय संबंधी निदेशक तत्वों को लिखाया गया है या बताया गया है। अगर बात करते हैं अनुच्छेद 46 की, तो राज्य जनता के दुर, जो दुर्बल वर्ग हैं, कमज़ोर वर्ग हैं, विशेषतया एस सी एस टी जिसको हम अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के वर्ग में बांटते हैं, इनके शिक्षा तथा अर्थ मतलब पैसा संबंधी हितों की विशेष सावधानी से उन्नति करेगा और सामाजिक अन्याय तथा सभी प्रकार के शोषण से उनकी रक्षा करेगा। ऐसा कर्तव्य जो है राज्य को प्रदान किया गया है। अगर बात करें अनुच्छेद 47 की, तो राज्य लोगों के जीवन स्तर और स्वास्थ्य को सुधारने के लिए प्रयत्न करेगा तथा इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए औषधि में प्रयोग किए जाने के अतिरिक्त स्वास्थ्य के लिए हानिकारक मादक द्रव्यों तथा अन्य पदार्थों के सेवन पर प्रतिबंध लगाएगा। जैसा कि आपको पता है, अनुच्छेद 46 का सामान्य सा एक ही अर्थ निकलता है कि राज्य ये सारी व्यवस्थाएं करें, इस प्रकार से विधान का निर्माण करे कि जितने भी दुर्बल वर्ग हैं उनकी शिक्षा की व्यवस्था की जा सके। इसीलिए प्रत्येक राज्य शिक्षा पर जोर देता है। इसी के अतिरिक्त अनुसूचित जाति जनजाति की शिक्षा को निःशुल्क किया गया है तथा उनके लिए रोजगार के अवसर सुनिश्चित करने का कार्य भी अनुच्छेद 46 के तहत किया गया है। रही बात सामाजिक उन्नति के लिए और सामाजिक अन्याय से उनको बचाने के लिए, तो भी यहाँ पर विधान निर्माण करने का कार्य केंद्र सरकार के द्वारा किया गया है, जिसका सबसे अच्छा उदाहरण देखने को मिलता है अनुसूचित जाति जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989। ये अनुच्छेद 46 के ही द्वारा विधि निर्माण किया गया है। अगर बात करें 47 की, तो यहाँ पर मादक द्रव्यों के बारे में प्रतिबंध लगाया गया है और ऐसे हानिकारक पदार्थ जिनसे मानव शरीर को हानि होती है या जीवन स्तर घटता है, जैसे निकोटीन हो गया, कोकेन हो गया, अफीम हो गया, कुछ ऐसी चीज़ें जो मादकता के रूप में प्रयोग की जाती हैं तो राज्य सरकार इन पर प्रतिबंध लगाता है और इनके लिए नारकोटिक्स एक्ट बनाता है। इनका बेचना, विपणन करना, किसी प्रकार का कारोबार करना या स्मगलिंग करना अपराध है, क्योंकि ये स्वास्थ्य पे बुरा असर डालती हैं। तो सामाजिक न्याय संबंधी निदेशक तत्वों में दो अनुच्छेद याद रखना है, 46 और 47।